नमस्ते साथियों, मैं सूरज छेत्री आप लोग सभी को Farming India यूट्यूब चैनल पे स्वागत करता हूं। साथियों, ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही खास होने वाला है क्योंकि इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि आप लोग किस तरीके से घर में ही मुर्गियों के लिए एकदम कम खर्च में दाना बना सकते हैं उसके बारे में। तो प्लीज़ आप लोग ये वीडियो पूरे लास्ट तक ध्यान से देखना। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोग सभी को एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहता हूं। अगर आप लोग इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके उसमें जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर लीजिए ताकि सबसे पहले आप लोगों को वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। देखिए साथियों, आप लोग Murgi palan में कितना मुनाफा कमाएंगे वो निर्भर करता है फीड के ऊपर, यानी कि दाना के ऊपर। अगर आप लोग मुर्गियों को सिर्फ कमर्शियल फीड खिलाकर पालते हैं तो आप लोगों का जो मुनाफा का हिस्सा होता है वो कम हो जाता है। पर अगर आप लोग मुर्गियों को कमर्शियल फीड के साथ साथ घर का बनाया हुआ फीड भी खाने के लिए देते हैं तो आप लोगों का मुनाफा बढ़ जाता है। आप लोग अगर 10 या 15 Murgi palan करते हैं और उन मुर्गियों को भी अगर आप लोग सिर्फ कमर्शियल फीड खिलाकर पालते हैं तो आप लोगों का मुनाफा एकदम कम होता है। इसलिए उन मुर्गियों को अगर आप लोग कम मात्रा में Murgi palan करते हैं, 10, 15 या 20 Murgi palan करते हैं, तो उन मुर्गियों को घर का बनाया हुआ फीड ही खिलाइए और उसके साथ साथ आप लोगों के घर में जो भी वेस्टेज होता है वो खिलाइए और ऐसा करने से आप लोगों का मुनाफा ज़्यादा होगा। साथियों, अब मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप लोग किस तरीके से घर में ही एकदम कम खर्च में मुर्गियों के लिए दाना बना सकते हैं। साथियों, ये दाना बनाने के लिए सबसे पहले आप लोगों को चाहिए गम। अगर आप लोग गम की खेती करते हैं तो ये आप लोगों के लिए बहुत ही आसान हो जाएगा और अगर आप लोग गम की खेती नहीं करते हैं तो आप लोग गम खरीद भी सकते हैं, इसका प्राइस ज़्यादा नहीं होता है। और आप लोगों को लगभग 4 से 5 केजी गम लेना है और उसके बाद गम को चक्की में अच्छे से पिसवाना है। और ये दाना बनाने के लिए 2 नंबर में आप लोगों को चाहिए मक्का और मक्का को भी चक्की में अच्छे से पिसवाना है। मक्का आप लोगों को लगभग 2 केजी लेना है और उसके बाद आप लोगों को चाहिए सूखी मछली के पाउडर। देखिए साथियों, आप लोग बाज़ार से सूखी मछली के पाउडर खरीद सकते हैं, ये मुर्गियों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। और ये लगभग आधा केजी आप लोगों को लेना है। और उसके बाद आप लोगों को लेना है चापोर यानी कि चोकर, और चापोर आप लोगों को लगभग 1 केजी लेना है। और उसके बाद आप लोगों को लेना है पकाया हुआ चावल। पकाया हुआ चावल आप लोगों को इन सभी चीज़ों के साथ एक साथ मिक्स कर देना है। आप लोगों को लगभग 1 केजी धान का जो मल होता है उसे भी लेना है और 1 केजी राइस पॉलिश यानी कि राइस ब्रान लेना है और लगभग 1 केजी धान लेना है। और उसके बाद आप लोगों को लेना है हरा चारा। देखिए साथियों, आप लोग हरा चारा में बहुत सारे घास ले सकते हैं जैसे कि बरसीम, नेपियर और इसके अलावा आप लोग गोभी के पत्ते, मूली के पत्ते, सहजन के पत्ते या केले के पत्ते भी छोटे टुकड़ों में काट कर इस दाना में मिक्स कर सकते हैं। अगर आप लोग बरसीम या नेपियर घास लेते हैं तो उसे भी छोटे टुकड़ों में काटना है और इस दाना में मिक्स कर देना है। और अगर आप लोग केले के पत्ते, सहजन के पत्ते या कोई भी हरा चारा लेते हैं तो उसे भी छोटे टुकड़ों में काट कर फीड में मिक्स कर देना है। और आप लोग टमाटर भी ले सकते हैं, टमाटर को छोटे टुकड़ों में काट कर फीड में मिक्स कर देना है। और आप लोगों को थोड़ी मात्रा में नमक भी ऐड करना है। अगर आप लोग फीड में नमक ऐड कर देते हैं तो उसके वजह से फीड स्वादिष्ट होता है, यानी कि दाना स्वादिष्ट होता है, जिसके वजह से मुर्गियां बहुत ही अच्छी तरीके से खाते हैं। और इसके अलावा अगर आप लोग फीड में नमक दे देते हैं तो मुर्गियों में अगर आयोडीन की कमी होती है तो वो भी ठीक हो जाता है। अगर मुर्गियों में आयोडीन की कमी होती है तो मुर्गियाँ, मुर्गियों में एक समस्या दिखाई देता है, वो है मुर्गियाँ एक दूसरे को नोचती हैं और जिसके कारण बहुत सारे मुर्गियाँ घायल हो जाते हैं। कई मुर्गियों के तो पंख चला जाता है, जिसके कारण मुर्गियों को सेल करने में दिक्कत होता है और कई मुर्गियाँ तो मर जाती है। तो आप लोग ये काम करके ये समस्या ठीक कर सकते हैं। साथियों, अभी तक मैंने आप लोगों को जिन चीज़ों के बारे में बताया है, इन सभी चीज़ों को एक साथ अच्छे से मिक्स कर देना है और उसके बाद आप लोगों को सादा पानी का इस्तेमाल नहीं करना है। आप लोगों को क्या इस्तेमाल करना है, चावल धोया हुआ पानी। देखिए साथियों, चावल धोया हुआ पानी मुर्गियों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है क्योंकि यहाँ बहुत सारे पोषक तत्व मौजूद होते हैं और इन सभी चीज़ों के साथ ये चावल धोया हुआ पानी वहाँ ऐड कर देना है। चावल धोया हुआ पानी आप लोगों को ज़्यादा नहीं लेना है, पानी आप लोगों को उतना ही लेना है ताकि फीड इस तरीके का हो जाए और मुर्गियां बहुत ही अच्छी तरीके से खाए। साथियों, जब ये फीड कम्प्लीटली तैयार हो जाएगा उसके बाद आप लोग ये फीड मुर्गियों को खाने के लिए दे सकते हैं। अगर आप लोग 10 या 15 Murgi palan करते हैं तो उन मुर्गियों को आप लोग सुबह के समय में और शाम के समय में ये फीड मुर्गियों को खाने के लिए दे सकते हैं। और अगर आप लोग ज़्यादा पैमाने पे Murgi palan करते हैं तो उन मुर्गियों को आप लोग दिन में एक टाइम ये फीड खाने के लिए दे सकते हैं। आप लोग सुबह के समय में और शाम के समय में मुर्गियों को कमर्शियल फीड खाने के लिए दे सकते हैं और दोपहर के समय में उन्हें इस तरीके का घर का बनाया हुआ फीड खाने के लिए दे सकते हैं। ऐसा करने से फीड का खर्च कम हो जाएगा। और अगर आप लोग मुर्गियों के एक दिन के एक टाइम का फीड का खर्च भी कम कर देते हैं और अगर आप लोग Desi murgi palan करते हैं तो तीन से चार महीने में आप लोगों का बहुत ज़्यादा फीड का खर्च बचेगा और वो आप लोगों का मुनाफा होगा। साथियों, अभी मैंने आप लोगों को जो फीड के बारे में बताया है, ये फीड सिर्फ बड़े मुर्गियों को खाने के लिए देना है। आप लोगों के पास अगर Ande dene wali मुर्गियां हैं तो उन मुर्गियों को आप लोग ये फीड खाने के लिए दे सकते हैं। नहीं तो अगर आप लोग मांस उत्पादन के लिए Murgi palan करते हैं तो मांस उत्पादन के लिए पाले गए मुर्गियों को भी ये फीड खाने के लिए दे सकते हैं। पर छोटे चूजों को कभी भी इस तरीके का फीड खाने के लिए नहीं देना है। घर का बनाया हुआ फीड छोटे चूजों को खाने के लिए नहीं देना है। अगर आप लोग एक दिन के चूजे खरीदते हैं तो उन चूजों को मिनिमम एक महीने तक जो कमर्शियल फीड होता है, प्री स्टार्टर या स्टार्टर फीड होता है, वो खिलाइए और एक महीने के बाद ही आप लोग उन्हें घर का बनाया हुआ फीड दीजिए। तो साथियों, यही थे कुछ जानकारी जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया। और अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया और वीडियो से कुछ सीखने को मिला तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करना और दोस्तों के साथ और अपने परिवार के साथ वीडियो को शेयर ज़रूर करना। तो साथियों, आज के लिए बाय बाय, मिलते हैं फिर एक ज़बरदस्त वीडियो के साथ।